हेलो स्टूडेंट्स, हमारा आज का टॉपिक है stelar system in pteridophytes. Students, pteridophytes first land plants थे जिनके अंदर संवहन तंत्र उपस्थित था या डेवलप हुआ, और प्रिमिटिव वैस्कुलर टिश्यू या संवहन तंत्र को हम स्टील के नाम से भी जानते हैं। इसीलिए टेरिडोफाइट्स में वैस्कुलर सिस्टम को स्टीलर सिस्टम भी कहा जाता है, क्योंकि टेरिडोफाइट्स में सबसे प्रिमिटिव प्रकार के वैस्कुलर टिश्यू प्रेजेंट होते हैं। इसी स्टीलर सिस्टम या रंभ तंत्र के बारे में आज हम पढ़ेंगे। Stelar system. The vascular bundle is the fundamental unit in the vascular system of pteridophytes and higher plants. किसी भी टेरिडोफाइट पौधे या हायर प्लांट्स जैसे कि जिम्नोस्पर्म्स और एंजियोस्पर्म्स के अंदर जो वैस्कुलर सिस्टम पाया जाता है, इसकी मूलभूत इकाई या फंडामेंटल यूनिट को हम संवहन पूल या वैस्कुलर बंडल के नाम से जानते हैं। According to Van Tieghem and Douliot 1886, the fundamental part of a shoot are the cortex and a central cylinder is known as stele. Van Tieghem and Douliot जिन्होंने की रंभतंत्र की थ्योरी दी, उनके अनुसार किसी भी शूट या रूट के दो बेसिक पार्ट होते हैं, आउटर कॉर्टेक्स और सेंट्रल स्टील। मीन्स हमारा जो स्टेम या रूट है उसका अगर टीएस काटें तो दो बेसिक पार्ट हमें दिखाई देंगे, बाहर की तरफ कॉर्टेक्स और सेंटर में या बीच में जो वैस्कुलर टिश्यू दिखाई देता है उस पोर्शन को हम स्टील कहते हैं। Thus, the stele is defined as a central vascular cylinder with or without pith and delimited the cortex by endodermis. तो किसी भी रूट या शूट का जो सेंट्रल पार्ट है उसे हम स्टील कहेंगे। ये जो स्टील है उसके अंदर पिथ या मज्जा उपस्थित हो सकती है या अनुपस्थित भी हो सकती है, और साथ ही साथ कॉर्टेक्स और स्टील के बीच में एक एंडोडर्मिस की लेयर प्रेजेंट होती है जो दोनों को अलग करती है। In a vascular plant the stele is the central part of the root और stem containing the tissue derived from the procambium. अब स्टील क्या हुआ? किसी भी जड़ या तने का सेंट्रल पार्ट है जो कि प्रोकैम्बियम से बनता है।
These include vascular tissues like xylem and phloem. और इस स्टील का जो बेसिक पार्ट है वो जाइलम और फ्लोएम का बना हुआ होता है, जो कि हमारे वेस्कुलर सिस्टम का मेन पार्ट है। In some cases ground tissue और pith and a pericycle which if present define the outermost boundary of the stele. तो स्टील बेसिकली हमारा जाइलम और फ्लोएम का बना हुआ होता है, लेकिन इसके अंदर कभी-कभी ground tissue parenchymatous cells pith या मज्जा के रूप में उपस्थित होती हैं। साथ ही साथ इसकी जो आउटर मोस्ट बाउंड्री है पेरिसाइकल के रूप में दो या तीन परतों में उपस्थित या अनुपस्थित हो सकती है। The stele of the stem remains connected with that of leaf by a vascular connection known as the leaf trace. अब जैसा कि हम सभी जानते हैं, रूट, स्टेम और लीव्स, इन सभी का जो वेस्कुलर सिस्टम या संवहन तंत्र है वो आपस में जुड़े हुए होते हैं। अब जो स्टेम का वेस्कुलर सिस्टम या Stelar सिस्टम है वो हमारे लीफ से लीफ ट्रेस के माध्यम से जुड़ा हुआ होता है। कंपोनेंट ऑफ स्टील, अगर एक स्टील के हम कंपोनेंट्स की बात करें तो इसके अंदर मुख्य रूप से जाइलम, फ्लोएम हमेशा मौजूद होते हैं। कभी-कभी इसके अंदर आउटर मोस्ट जो बाउंड्री है हमारे स्टील की एक या बहुपरतीय पेरिसाइकल के रूप में उपस्थित होती है। साथ ही साथ पैरेन्काइमेटस मेडुलरी रेज और पैरेन्काइमेटस पिथ या मज्जा उपस्थित या अनुपस्थित हो सकते हैं। तो ये कुछ हमारे स्टील के पार्ट्स हैं। टाइप्स ऑफ स्टील, हमारा जो रंभ तंत्र है या वेस्कुलर सिस्टम है वो, अ, टेरिडोफाइट्स के अंदर दो तरीके के स्टील प्रेजेंट हो सकते हैं, प्रोटोस्टील या ठोस रंभ और बी है साइफोनोस्टील या नाल रंभ। दो, अ, जो हमारे बहुत सारे प्रकार के स्टील होते हैं हमारे टेरिडोफाइट्स के अंदर, उनमें से बेसिकली अगर हम डिवाइड करें तो टू टाइप्स में बांट सकते हैं पूरे Stelar सिस्टम को, प्रोटोस्टील ठोस रंभ और साइफोनोस्टील नाल रंभ के रूप में। इन दोनों के बीच में जो बेसिक डिफरेंस है वो हमारे पिथ का प्रेजेंस या एब्सेंस है। अगर हमारे स्टील के अंदर सिर्फ जाइलम और फ्लोएम मौजूद है, मीन्स पिथ या मज्जा अनुपस्थित है, इस प्रकार के स्टील को हम प्रोटोस्टील या ठोस रंभ कहते हैं। लेकिन अगर सेंटर में इस तरीके से पिथ की पैरेन्काइमेटस सेल्स अगर मौजूद हैं और उसके चारों ओर जाइलम और उसको चारों ओर से फ्लोएम ने घेरा हुआ है, अगर इस तरीके का स्टील है तो उसे हम साइफोनोस्टील या नाल रंभ कहते हैं। तो बहुत सारे स्टील के टाइप्स हैं, लेकिन मज्जा की उपस्थिति या अनुपस्थिति के आधार पर हम इन्हें बेसिकली दो पार्ट्स में बांट सकते हैं या दो टाइप्स में बांट सकते हैं, ठोस रंभ और नाल रंभ, प्रोटोस्टील या साइफोनोस्टील। स्टील इन टेरिडोफाइट्स। अब ये तो हमने डिवाइड किया मज्जा के आधार पर कि पित्त अगर उपस्थित है तो उसे हम नाल रंभ कहेंगे और अगर पित्त अनुपस्थित है तो उसे हम ठोस रंभ या प्रोटोस्टील कहेंगे। इसके अलावा ये जो प्रोटोस्टील और साइफोनोस्टील हैं, इसके बहुत सारे प्रकार हमारे Stelar सिस्टम में मौजूद होते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं प्रोटोस्टील या ठोस रंभ की। इसके कई प्रकार हैं, जैसे हैप्लोस्टील, एक्टिनोस्टील, प्लेक्टोस्टील, मिक्स्ड प्रोटोस्टील और पॉलीस्टील। साथ ही साथ जो साइफोनोस्टील जिसके अंदर पित्त या मज्जा उपस्थित होती है, उसके कई प्रकार होते हैं। सिंपल साइफोनोस्टील ये दो प्रकार का हो सकता है, एम्फीफ्लोइक और एक्टोफ्लोइक साइफोनोस्टील। सोलिनोस्टील ये भी एम्फीफ्लोइक और एक्टोफ्लोइक दोनों प्रकार का हो सकता है। साथ ही साथ डिक्टियोस्टील जो कि टेरिस के अंदर मौजूद होता है और you steel जो कि इक्विसीटम में मौजूद होता है। ये डिक्टियोस्टील सिंपल और पॉलीसाइक्लिक प्रकार के हो सकते हैं। इन सारे स्टील्स के बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे। सबसे पहले बात करते हैं प्रोटोस्टील या ठोस रंभ की। Protostele represents the simplest and most primitive stelar organization in the vascular plants. जितने भी वेस्कुलर प्लांट्स हैं उसके अंदर सबसे सिंपल या सबसे प्रिमिटिव प्रकार का अगर कोई स्टील है तो उसे हम प्रोटोस्टील या ठोस रंभ के रूप में जानते हैं। In protostele the vascular tissue is a solid mass and the central core of the xylem is completely surrounded by the strand of phloem, pericycle and endodermis. यहाँ पर ठोस रंभ या प्रोटोस्टील सबसे सिंपल प्रकार का है, जिसके अंदर सेंटर में जाइलम की कुछ कोशिकाएँ होती हैं जिनको चारों ओर से फ्लोएम की कोशिकाएँ घेरे रहती हैं, जो पेरिसाइकिल और एंडोडर्मिस के द्वारा घिरी हुई होती हैं। मीन्स सिंपलेस्ट स्टील है जाइलम की कुछ कोशिकाएँ जिसको चारों ओर से फ्लोएम की कुछ कोशिकाओं ने घेरा हुआ है।
Majority of the pteridophytes show protostelic condition in their rhizome, stem और रूट्स। और जो ज़्यादातर हमारे टेरिडोफाइट्स हैं उनके अंदर प्रोटोस्टील प्रकार का ही रंभ या फिर स्टील मौजूद होता है। There are several forms of protostele. अब जो हमारा ठोस रंभ या प्रोटोस्टील है इसके भी बहुत सारे प्रकार होते हैं। मीन्स ऐसा स्टील जिसके अंदर पिथ एब्सेंट हो उसे हम प्रोटोस्टील कहेंगे। जाइलम सेंटर में है, उसको चारों ओर से फ्लोएम ने घेरा हुआ है। अब इसके भी कुछ प्रकार हैं जिसके बारे में हम डिटेल में पढ़ लेते हैं। फर्स्ट है haplostele. This is the most primitive type of protostele. ये प्रोटोस्टील में भी सबसे प्रिमिटिव टाइप का है। मीन्स प्रोटोस्टील अपने आप में सबसे सिंपलेस्ट है और प्रोटोस्टील के जो टाइप हैं उसमें भी सबसे सिंपल और सबसे प्रिमिटिव टाइप है haplostele. Here the central solid smooth core of xylem remains surrounded by the phloem. ये सिलेजिनेला के अंदर मिलता है, इसके अंदर सबसे सिंपल प्रकार का है। यहाँ पर सेंटर में जाइलम की कुछ कोशिकाएँ हैं जो फ्लोएम के द्वारा, एक फ्लोएम रिंग आप देख रहे हैं, इसके द्वारा घिरी रहती है। इसके बाद पेरिसाइकल की कुछ कोशिकाएँ, एक या दो परतीय पेरिसाइकल की कोशिकाएँ मौजूद हैं जो कि हमारे स्टील की आउटर मोस्ट बाउंड्री है। अब कॉर्टेक्स और पेरिसाइकल के बीच में एंडोडर्मिस की लेयर पाई जाती है जो कि स्टील और कॉर्टेक्स को अलग करती है। तो ये सबसे सिंपल प्रकार का स्टील है हैप्लोस्टील। सेकंड जो प्रोटोस्टील का टाइप है जिसे हम कहते हैं actinostele. Actinostele, this is the modification of haplostele. ये हैप्लोस्टील का ही एक मॉडिफिकेशन है and somewhat more advanced in having the central xylem core with radiating ribs. ये साइलोटम में प्रेजेंट होता है। यहाँ पर आप डायग्राम में आप क्लियरली देख सकते हैं, यहाँ पर भी सेंटर में जाइलम की कुछ कोशिकाएँ हैं जो फ्लोएम के द्वारा घिरी हुई हैं, लेकिन यहाँ पे जाइलम राउंड नहीं होकर के स्टार शेप का देख सकते हैं आप, इस तरीके से स्टार शेप्ड है। मीन्स इसके अंदर जो जाइलम की कोर है उसके अंदर रेडिएटिंग रिब्स निकली हुई हैं और वे स्टार शेप में मौजूद होता है। इसको हम एक्टिनोस्टील कहते हैं। इसमें भी इसी तरीके से जाइलम फ्लोएम से घिरा हुआ है और फ्लोएम पेरिसाइकल की कुछ परतीय कोशिकाओं से घिरा हुआ रहता है और कॉर्टेक्स और पेरिसाइकल के बीच में एंडोडर्मिस मौजूद है। तो जहाँ पर हैप्लोस्टील में सेंटर में राउंड शेप में जाइलम उपस्थित था, वहीं पर एक्टिनोस्टील में हमारे पास जो रेडिएटिंग रिब्स निकली हुई है या ताराकार या स्टार शेप में जाइलम मौजूद है एक्टिनोस्टील में।
नेक्स्ट, अब इससे थोड़ा सा अगर एडवांस हो तो प्लेक्टोस्टील, जो प्रोटोस्टील का दूसरा या तीसरा टाइप है, this is the most advanced type of protostele. ये ठोस रंभ या प्रोटोस्टील का सबसे एडवांस टाइप है। Here the central core of xylem is divided into number of plates arranged parallel to each other. यहाँ पर जो जाइलम की कोशिकाएँ हैं वो आ, सबसे पहले प्रिमिटिव में तो राउंड शेप की थी, फिर स्टार शेप की हो गई, धीरे धीरे ये जो रेडिएटिंग रिब्स हैं वो बढ़ती चली गई और प्लेक्टोस्टील के अंदर जाइलम हमारा, जाइलम की कोशिकाएँ प्लेट के रूप में मौजूद रहती हैं फ्लोएम की सेल्स के बीच बीच में। The phloem alternates the xylem. और इस प्रकार का जो प्लेक्टोस्टील है लाइकोपोडियम के अंदर देखने को मिलता है। यहाँ पर भी पिथ या मज्जा अनुपस्थित है, इसीलिए इसे हमने प्रोटोस्टील या ठोस रंभ कहा। और जो जाइलम की कोशिकाएँ हैं वो सेंटर में प्लेट के रूप में अरेंज रहती हैं, इसीलिए इसे हम प्लेक्टोस्टील कहते हैं। नेक्स्ट आता है मिक्स्ड प्रोटोस्टील या पिथ स्टील। यहाँ पर xylem elements are mixed with the parenchymatous cells of the pith और फ्लोएम। इसके अंदर क्या है, सेंटर में जो जाइलम की कोशिकाएँ थी वो अब सेंटर में रही रह करके थोड़े-थोड़े टुकड़ों में बढ़ जाती है और ये, अ, फ्लोएम की कोशिकाओं के बीच में जाइलम के पैचेस मौजूद होते हैं। जैसा कि हम इस डायग्राम के अंदर देख सकते हैं, जाइलम के जो पैचेस हैं वो फ्लोएम के बीच में धंसे हुए हैं और कभी-कभी फ्लोएम के साथ-साथ कुछ पैरेन्काइमेटस सेल्स भी देखने को मिलती हैं जो कि पिथ की कोशिकाएँ होती हैं। वो पैरेन्काइमेटस सेल्स भी जाइलम के बीच-बीच में दिखाई देती हैं, इसीलिए इसे मिक्स्ड पिथ स्टील भी कहा जाता है। This type is found in primitive fossils and living ferns. They are treated to be the transitional type in between true protostele on the one hand and siphonostele on the other hand. तो जो मिक्स्ड प्रोटोस्टील है जिसके अंदर हमारे जाइलम की जो ट्रैकीड्स हैं वो पैरेन्काइमेटस सेल्स के साथ मिक्स होती हैं, तो उसको हम, अ, ये भी मान सकते हैं कि एक तरीके से ये ट्रांजिशनल फेज है जिसके अंदर प्रोटोस्टील और साइफोनोस्टील दोनों के बीच की अवस्था है, क्योंकि साइफोनोस्टील में पिथ की पैरेन्काइमेटस सेल्स प्रेजेंट होती हैं और प्रोटोस्टील में एब्सेंट होती है। लेकिन जो मिक्स प्रोटोस्टील है उसके अंदर कुछ पिथ की कोशिकाएँ मौजूद होती हैं, इसी, इसीलिए इसको हम ट्रांजिशनल टाइप भी कह सकते हैं।
ये कुछ एग्जाम्पल हैं प्रोटोस्टील के जिनके बारे में अभी हमने पढ़ा। हैप्लोस्टील ये लाइगोडियम के अंदर मौजूद होता है। इसके अंदर जाइलम की कोशिकाएं सेंटर में हैं जो फ्लोएम के द्वारा घिरी हुई हैं, राउंड शेप में हैं, सबसे सिंपलेस्ट प्रोटोस्टील है। अब एक्टिनोस्टील जो साइलोटम में देखने को मिलता है, यहाँ हम देख सकते हैं कि जो जाइलम की कोशिकाएं हैं इस तरीके से इसके अंदर रेडिएटिंग रिब्स मौजूद हैं और ये स्टार शेप में हमारा जो जाइलम है वो मौजूद है और बाहर की तरफ फ्लोएम से घिरा हुआ है। तो इस तरीके का एक्टिनोस्टील हमें साइलोटम में देखने को मिलता है। अगर हम बात करें प्लेक्टोस्टील की तो लाइकोपोडियम क्लेवेटम के अंदर आ, हमें प्लेक्टोस्टील दिखाई देता है। यहाँ पर हम देख सकते हैं जाइलम की जो कोशिकाएं हैं बीच-बीच में फ्लोएम के बीच में प्लेट्स के रूप में मौजूद हैं। और मिक्स्ड प्रोटोस्टील लाइकोपोडियम सरनम में हमने देख सक हम देख सकते हैं इसके अंदर जाइलम की जो ट्रैकीड्स हैं वो फ्लोएम के बीच-बीच में उपस्थित हैं। तो इस तरीके से प्रोटोस्टील के जो चारों टाइप्स हैं वो हमें अलग-अलग प्रिमिटिव जो टेरिडोफाइट्स हैं उनके अंदर दिखाई देते हैं। सो स्टूडेंट्स, आज हमने बात की Stelar सिस्टम इन टेरिडोफाइट्स के पार्ट वन में प्रोटोस्टील या ठोस रंभ के बारे में कि उसके कितने प्रकार हैं और उन सभी के बीच में क्या-क्या डिफरेंसेस हैं। So this is all about today's lecture. Thank you.